तो आई सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेश राशिस आपको परिवार का सुख उत्तम प्राप्त होगा भागे से आपको अच्छा स्रयोग भी बिलेगा तन्तो घर परिवार में किसी को सौस्ते समंदे दिक्कत आ सकती है और धन का आज बहुत सोस समझ के परियोग करेंगे तो दिन उत्तम हुआ गरशब राशी बजशब राशी वालों के लिए अपने लिए तो दिन बहुत ही उत्तम है पढ़ने लिखने वाले बच्चे जो हों या खेल कूल में योगता में हिस्सा लेने वाले बच्चे हों उनके लिए काफी अच्छा संबलता का देना और कामकास भी करने वाले लोगों के लिए अच्छा समय है प्रण तो परवारिक परिस्थितियां वो अनुकूल ना होने के कारण अनुबन के योग घर में ही बनने लिखे हैं, इसलिए थोड़ा सायम से काम ने हैं। मित्र नाशी, मित्र नाशी वालों के लिए हर तरह से दिन हुत्तम रहेगा, कोई शुब समचार्वगी पाप्ती भी हो सकती है, मित्रों के साथ अच्छा समय वे तीत होगा, पर वारिक जिम्मेवारियों को भी आप बहुत ही अच्छी तरह से निभाएंगे आज, परन्तु स प्रक राशी वालों के लिए अपने लिए तो हर तरह से उत्तम दिन है, नए कामों की सोच मन में आएगी, और आप करेंगे भी कामजाबी भी है, और आपको मान समान में अच्छी व्रिदी भी प्राप्त होगी, और परिवार का साथ भी रहेगा, प्रन्तु कोई अशुब समाचार प्राप्त हो सकता है बाहर से, सिंग राशी, सिंग राशी वालों को आज अपना काम कास तो अच्छा बढ़ता हुआ नजर आएगा, उसमें से जो पैसा आना चाहिए वो भी अच्छा प्राप्त होता हुआ मैसूस होगा, धार्मी कारियों की तरब भी मन काफी अक प्राप्त होगा, धन्तु आपके ओपर किसी प्रकार का अरोप लग सकता है, आपको स्वास्थे के प्रती भी विशेश साभानी रखने की आज के दिन हवाशकता है तुला राशी, तुला राशी वालों के लिए खटा मिठा दे, जो लोग बिलकुल सीरियस की आज के दिन कोई पड़ाई लिखाई में या प्रती योगता में जाना चाते हैं, उनके लिए अच्छा दिन नहीं है, और कामकाज में मन नहीं लगेगा प्रंतु, अगर आज आ कामकाज के अंदर धनलाब के लिए ही उत्म है, इसके अलावा अचानक बे मतलब की, बे वज़ा की किसी के साथ में वाल विवाद भी हो सकता है, मान से तनाव बढ़ सकता है, और इन सबके बीज में गरज जीवन में भी कोई न कोई कलाफ हो सकती है, तो इसलिए थोड़ा स अगर आज के दिन अपने आपको वादों विवादों से बचाते हैं, तो हर तरह से उत्म दिन होगा, हर तरह से शुब समचारों की प्राप्ती होगी, मन में परसंता देखने को मिलेगी, और परिवार के साथ अच्छा समय वेतीत होगा, और कामकाज में भी सफलता प्राप प्राप्ती हैं, तो उसके लिए तो दिनों तम है, पंतु स्वासे में भी थोड़ा बताव के छूपर निचे हो सकता है, और प्रिक्षा प्रतियोगता के पर नाम अपने अनुकूल ना रहने का दिन है, और यात्राओं में खास तरह के आज अपने आपको बचा करके रखे यानि कि यात्रा पे ना जाएं, क्योंकि अन्होनी घटना घटित हो सकता है, कुम राशी, कुम राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत ही बुरा है, इसलिए अगर हो सके, तो आज के दिन अपने आपको हब तरह के विवाद से अगर आप दूर रखकर के परमात्मा की श मीन राशी, मीन राशी वालों के लिए दिन बहुत ही उत्तम है, परिवार की तरफ से हब तरह का सुख और सरयोग प्राप्त होगा, आप अपनी जिम्मेवारियों को बहुत ये अच्छे तरीके से निभाने में सफल होंगे, और आप जो भी कार्या करेंगे उसमें सफलता म लेंगी और अच्छी यात्राओं के लिए भी समय अच्छा है